Hello everyone, first of all welcome to YouTube channel. In this video हम डिस्कस करने वाले हैं, पहले तो आपका इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रोफोरेसिस देखेंगे, फिर इसकी जो पीएच वाले हैं तीनों फैक्टर देखेंगे। नेक्स्ट हम प्रिपरेशंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या था, देखो सबसे पहले हमने आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट को डिस्कस कर लिया था। आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट क्या होता है, ठीक है, और उसके तीनों केस भी मैंने बताए थे शायद आपको कि पीएच अगर आपका जो आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट से अगर लो है तो माइग्रेशन आपका किस कैथोड की साइड होता है, और अगर आपकी पीएच हाई है आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट से तब आपका एनोड की तरफ मूव करते हैं। ठीक है, ये चीज़ हमने बता देते हैं। अब देखो आपका इलेक्ट्रोफोरेसिस, इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है, ये एक ऐसा प्रोसेस है सेपरेशन का बोल सकते हो आप, या प्योरीफिकेशन कोई भी कंपाउंड का, किस बेस पे करते हैं हम। इलेक्ट्रो मीन्स इलेक्ट्रॉन संबंधित है, मतलब चार्ज से, तो चार्ज पार्टिकल का जब इलेक्ट्रिक फील्ड में आपको एक कंपाउंड तो चार्ज, तो जब सेपरेशन या प्योरीफिकेशन करते हैं हम कंपाउंड का किस बेस पे, मोमेंट ऑफ चार्ज पार्टिकल, जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं रखते हैं तो उसको हम इलेक्ट्रोफोरेसिस बोलते हैं। अब इसके तीन केस हैं कि जो भी आपकी amino acids हैं, लाइक देखो amino acid है जिसका अगर आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट बिलो है उसकी पीएच से, तो जो बफर स्टेट है माइग्रेशन होगा चार्ज पार्टिकल का, वो आपका हमने बता दिया आपका जैसे कैथोड में है या एनोड में है, और वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे, आपकी एनायनिक फॉर्म में एग्जिस्ट करेंगे अगर आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट बिलो है पीएच से। ठीक है, सेकंड केस ये हो सकता है कि जो पीएच है वो ज़्यादा हो जाए, एक देखो थ्री केस वही है, पीआई ज़्यादा हो जाए या इक्वल हो जाए। अगर इक्वल हो जाए तो कोई चार्ज नहीं होगा, that means isoelectronic point of base तो माइग्रेशन ही नहीं होगा, तो यहाँ पे तो आपका डू नॉट माइग्रेट नहीं करेगा। ये क्यों बता रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या होगा कि जो चार्ज के बेस के ऊपर मोमेंट होती है चार्ज पार्टिकल की जब इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो उसके बेस के हम सेपरेशन प्योरिफिकेशन करते हैं इनका। तो इसमें हमने इसलिए थ्री केस को पढ़ रहे हैं हम कि amino acid जिसका आइसो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट बिलो है उसकी पीएच से, मीन्स पीएच का बिलो है, ये वाला केस है, तो बफर आपका स्लोली टुवर्ड पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ जाएगा और किसमें एग्जिस्ट करेगा आपका वो एनायनिक फॉर्म में। अगर इससे अपोजिट हो तो किस फॉर्म में करेगा आपका कैटायनिक फॉर्म में। याद रख लेना कि अगर पीएच ज़्यादा है पीआई से तो आपका कैटायन हो जाएगा, और अगर पीएच की वैल्यू लेस है, पीआई की वैल्यू ग्रेटर है तो एनायनिक फॉर्म में। अगर इक्वल है तो कोई भी माइग्रेशन नहीं होगा, मीन्स वो माइग्रेट ही नहीं करेगा, इसका मतलब है कि उसके ऊपर कोई नेट चार्ज नहीं है। तो ये तो सिंपल टू टर्म्स में पूछ लेते हैं कई बार, डिफाइन इलेक्ट्रोफोरेसिस एंड वो चार्ज अमीनो तो हमने थ्री केस बताने हैं आपके। देन नेक्स्ट है आपका प्रिपरेशंस। प्रिपरेशन के टू मेथड इसमें करेंगे और नेक्स्ट हम अलग जो वीडियोस होंगे आपके उसमें सेपरेट से डिस्कस करेंगे। तो preparation of alpha amino acids, तो सबसे सिंपल और इजी पहला है आपका डायरेक्ट एमिनेशन कर सकते हैं हम अल्फा हेलो एसिड्स। ये तो आपको पता होगा अल्फा हेलो क्यों बोल रहे हैं, जैसे अल्फा पोजीशन फंक्शनल ग्रुप से नेक्स्ट वाले और उसी पे क्या लगा हुआ है हेलोजन। तो जैसे हमने ले लिया C H three C H, यहाँ पे कोई भी एक्स मान लो, सी एल है, बी आर है, कुछ भी।
सी ओ एच इतना है आपका। जब आप इसमें अमोनिया डालोगे, जैसे ये अमोनिया डाल दिया, एमिनेशन का मतलब तो यही होता है कि कोई भी कंपाउंड है इसमें आप अमोनिया डाल रहे हो, ठीक है। तो अब हमें इसकी प्रिपरेशन करनी है, तो क्या होगा, सी ओ, ये थिंग्स सेम ही रहेगी आपकी। अब यहाँ से देखो एन एच एक एच यहाँ से और एक्स, तो ये एच एक्स रिमूव हो जाएगा, यहाँ पे क्या लग जाएगा एन एच टू, तो ये बन गया आपका C H three C H, यहाँ लग गया आपका एन एच टू, और ये हम एक्सेस में डाल रहे हैं, तो एक एच तो यहाँ से एच एक्स रिमूव हो गया, तो यहाँ बच गया एन एच टू, और, और एक्सेस में है ये आपका एन एच थ्री और एच मिला के क्या बना लेंगे सी ओ एन एच फोर, तो ये बन जाएगा आपका सी ओ नेगेटिव और एन एच फोर पॉजिटिव, क्योंकि एक्सेस में है। सिंपल डालते तो आपका यही बनता है, बट एक्सेस में तो ये इसके साथ भी रिएक्शन। और जब आपका हाइड्रोलाइसिस करेंगे ये, तो ये आपका रिमूव हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा C H three C H N H two C O H, hydrolysis तो एच आ जाएगा और ये रिमूव हो जाएगा। तो ये तो सिंपल हमारा क्या था, डायरेक्ट एमिनेशन था अल्फा हेलो एसिड का, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा डायरेक्ट हेलोजिनेशन हम कार्बोक्सिलिक एसिड की जो एच वी जेड रिएक्शन होती है उससे लेते हैं। और सेकंड है कि इम्पोर्टेंट आपकी गैब्रियल थैलेमाइड। तो गैब्रियल थैलेमाइड में क्या लेना है आपको, जैसे थैलिक एसिड लो, उसका आप कन्वर्ट करके सीधा आप पोटेशियम थैलेमाइड ले लो। जैसे ये है पोटेशियम थैलेमाइड एन, ये है आपका एन के ऊपर नेगेटिव आएगा के, तो ये हमने ले लिया पोटेशियम थैलेमाइड है, उसमें आप क्लोरो एसीटेट डाल दो या ब्रोमो एसीटेट डाल दो, एक्स मान लो सी एच टू या एस्टर ग्रुप है, इसको आप भी आर मान सकते हो, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आर भी मान सकते हो आपको। तो यहाँ पे क्या होगा कि जैसे हमने सी एल मान लिया आपका, तो के पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव क्या बना लेंगे, के सी एल, और ये सेम एच टी इसके अटैच हो जाएगा। तो ये क्या आ गया आपका सी ओ, ये सी ओ था आपका, यहाँ लग गया एन, के सी एल रिमूव हो गया, यहाँ क्या लग गया आपका C H two C O R, जैसे इथाइल है तो इथाइल लिख लो, मिथाइल है तो कुछ भी। अब नेक्स्ट आप क्या करोगे, हाइड्रोलाइसिस करेंगे हम, तो C two H five O hydrolyse करेंगे, इसको क्या मिल जाएगा एच, और यहाँ पे भी एच आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका C O C O N C H two C O H, और यहाँ पे आ जाएगा C two H five O H, ये इतना हो गया, ठीक है। अब इसको फिर से हाइड जो हाइड्रोलाइसिस एक्सेस में ही है आपका, तो ये क्या होगा, ये फिर से ब्रेक हो जाएगा, तो इसमें एन इसके ऊपर हाइड्रोजन आ जाएंगे, तो हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो एच टू एच टू, तो यहाँ पे ओ एच आ जाएगा, सी ओ सी ओ तो था, यहाँ पे ओ एच ओ एच, यहाँ पे एच आ जाएगा, क्योंकि एच पॉजिटिव एच नेगेटिव है, तो ये बन जाएगा N H two C H two C O H, तो यहाँ आ गया N H two C H two C O H, इसको हम क्या बोलते हैं, जो ग्लाइसिन, और साथ में क्या बन गया आपका थैलिक एसिड, सी ओ एच और सी ओ एच, इसको बोलते हैं हम थैलिक एसिड। तो प्रिपरेशन कर दी हमने गैब्रियल थैलेमाइड से और डायरेक्ट एनिमेशन से।
एक और करेंगे हम, वैसे तो इसकी काफ़ी हैं तो लेकिन हम इसमें चार ही करेंगे और आप खुद से भी कर सकते हो, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वही हम करेंगे। और फिर एक है आपकी स्ट्रैकर सिंथेसिस, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। ये स्मॉर्ट वीडियो थी, इसमें हमने इलेक्ट्रोफोरेसिस और टू मेथड देखे हैं। I hope आपको समझ आए होंगे। Thanks for watching my channel.